कोलकाता के RG कर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल की 31 साल के ट्रेनी डॉक्टर की रेप और हत्या को लेकर पूरे देश में आक्रोश है। देश के करीब तीन लाख डॉक्टर आज भी हड़ताल पर है। इसी बीच कोलकाता रेप मर्डर केस में बड़ा अपडेट सामने आया है। मामले में मेडिकल कॉलेज के पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष भी CBI के रडार पर आ गए हैं। वहीं मेडिकल कॉलेज में हिंसा करने के मामले में पुलिस ने 19 लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। बता दें कि कोलकाता के RG कर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में ट्रेनी महिला डॉक्टर की रेप और हत्या मामले की जांच सीबीआई ने पूरी तरह अपने कंट्रोल में ले लिया है। All India government doctors association के एडिशनल सेक्रेटरी डॉक्टर स्वर्ण गोस्वामी ने 14 अगस्त को पोस्टमार्टम रिपोर्ट के हवाले से कहा कि ये रेप नहीं, गैंग रेप हो सकता है। उन्होंने बताया कि ट्रेनी डॉक्टर के प्राइवेट पार्ट से एक सौ इक्यावन एमजी सीमर मिली है। इतनी ज़्यादा मात्रा किसी एक शख्स की नहीं हो सकती। इस बात की पूरी संभावना है कि रेप केस में एक से ज़्यादा लोग शामिल हैं। इसके बाद CBI के रडार पर मेडिकल कॉलेज के कई छात्र समेत पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष भी आ गए हैं।